बेस्ट फोड के वीडियर कॉरिंग स्मार्टफून अडर 15,000 तो बही अगर आपका वरीड 15,000 है, 14,000 पर दोने लगाता पहले, अगर आपका वरीड 15,000 है, 15,000 के बज़र रेंज में अगर आप सिनेमेटिक शूट करना जाते हो, व्लॉगिंग करना जाते हो, यूट्यूब आपके लिए मैं जो स्मार्टफून बताऊंगा, टॉप 3 नहीं, मैं आपको टॉप 4 स्मार्टफून बताऊंगा, जो कि आपके लिए पॉफेक्ट डील होने वाले है, तो बात करते हैं, सीधा नमबर 4 की, नमबर 4 की बात करूं, नमबर 4 पर यार मैंने रखा है, सैमसंग Galaxy M21 को, तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, नौचानी स्मार्टफून है, आपको सही प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है, ठीक है, प्लास्टिक बॉड़ी में देखने को मिलता है, कलर अपको पसंद आने वाली है, सैमसंग ब्रेंड है, प्राइम वीडियो, यूट्यूब वीडियो देखने के ज़्यादा शकीन हो, आपके लिए भी पोफेल्ट डील होने वाली है, प्लस आपको 6000 एमेज की बैटरी मिल जाते है, प्लस 15 वार्काफ आस चार्जर देखने को मिल जाते है, तो पही अगर आपने जितना भी रिकॉ प्रसाइसर की बात का लेते हैं, आपको X-Nux 9-6-11 देखने को मिल जाते हैं, जो कि इतना तगड़ा प्रसाइसर नहीं होता, तो बही अगर आप सैमसंग लवर हो जा, फिर अगर आपको एक नौन चानी स्मार्टफून चाहिए, तो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते ह अगर आप अच्छी फोटोस लेना चाहते हो, विल्स बनाना चाहते हो, टिक टॉक बनाना चाहते हो, अगर आपका पंदरा जार है, आपके लिए पॉफेक्ट डील हो जाएगी, सैमसंग लेक्सी M2-D1 प्लस मैं आपको बता देना चाहते हो, सभी के बाइंग लिंक मैंने दिस्क्रिप्शिन बोक्स में दिया हुआ है, अगर आपके चाहूड करने पर आप चाहूड भी कर सकते हो, अब आगे बात करते हैं, नमबो थ्री की, नमबो थ्री की बात करूए, नमबो थ्री पर यार मैंने रखा रच्वेड़बी नोड टैन को, गरी स्मार्ट फोन की बात करूं सबसे पहले बाई मैं आपको ये चीज बता देना चाहते हूँ यह तीन कलर में देखने को मिलता है सबी कलर इसको बहुत सूट करते हैं बैक साइड में जो कैमरे की शेप है वो भी इसको बहुत ही जदा सूट करती है आपको कॉर्ड कैमरा सेड़ इस पर आप फू थाटी में आप ऐक्सली के साथ को मेल जाथे लेकिन आपको मैं बता देना चाहतnous हूं कि इसका त्यू头 को नहीं तगड़ा देखनी को मिलता डैट वाय इसको मैंने नमें थ्री पर रखांग और कोई भी रीजन नहीं देखने को मिलता है, आपको 11 nanometer technology के साथ पेस जो है परसाइसर इसमें देखने को मिलता है, फून जो है वो तीन वीडियो में देखने को मिलता है, लेकिन इसकी display quality भी आपको तगडी मिल जाती है, इसमें भी आपको super AMOLED display देखने को मिल जाती है, जो की gorilla class 3 की production के साथ द करना जाते हो, Redmi Note 10 को देखना जाते हो, specification पढ़ना बगारा जाते हो, तो link बगारा इसका भी provide किया हुआ है, आप चैबड कर सकते हो, देल खोल के देख सकते हो, बैई कोई problem में आपको नहीं आने वाली मैं, जितने भी आपको phone बता रहो, जातो वो ने लोंच होए है, प्लस अगर इस smartphone की बात करो, सबसे पहले कई बंदों को इसके जो colors या जाए, इसका design है, कई बंदों को पसंद आएंगा, कई बंदों को शायद पसंद ना भी है, लेकिन specification के according पूरा loaded जाया है smartphone है, आपको 6GB wind के साथ देखने को मिलेगा, जो कि 15,000 के ब्लेट रिंच में मिल इसका processor तगड़ा है, अगर आप camera के according to smartphone चाहते हो, इसके साथ आपको processor भी तगड़ा चाहिए, आपके लिए ये smartphone perfect deal हो जगता, आपको snapdragon 730G देखने को मिल जाता है, जो कि 8nm technology के साथ बेज़ जाए, फून जो है, वो 3 video में देखने को मिलेगा, आपको core camera setup देखने को मिल जिस पर आप 4K video shoot कर सकते हो, 30fps पर मैं आपको पता देना चाहता हूँ, आपको इसमें Sony IMX686 sensor देखने को मिलेगा, तो back cameras का बहुत ही जादा आप पर है, प्लस आपको dual selfie front में देखने को मिल जाते है, तो भी अगर आप front में selfies लेने के जादा श्क्रीन हो, आपके लिए भी यह जो smartphone है, perfect deal होने वाली, आपको 20MXL plus 2MXL dual selfie देखने को मिल जागी, 4500ms की battery मिल जाते है, 27W का fast charger देखने को मिल जाते है, तीन colors में आपको smartphone देखने को मिलता है, जो भी color आपको सूट करता है, जो भी color आपको पसंद आता है, आप उस color के और जा सकते हो, अभी minus point यह एक क No.1 की बात को No.1 पर यार मैंने रखा है Redmi Note 9 Pro Max को, अगर इस smartphone की बात करो, सबसे पहले भी मैं आपको बता देने चाता हूँ, पहले इसका प्राइज आता था 16,000 जा 70,000, 16,000 के बज़ड में, लेकिन अभी इसका प्राइज कम होगा, आपको 40,000 999 के बजड में यह smartphone देखने Note 9 Pro Max, बहुत लोगों ने पसंद किया, और बहुत ही लोगों ने इसको purchase किया, सबसे पहले बात कर लेते हैं, कि आपको यह phone है, यह तीन colors में देखने को मिलता है, लेकिन इसका जो gray color आता है, वो इसको बहुत ही ज्यादा suit करता है, आपको IPS LCD देखने को मिल जाते हैं, जो कि Gorilla Glass 5Q protection के साथ आती, जो कि 16 refresh rate के साथ देखने को मिल गी, phone जो है, वो तीन grade में देखने को मिलता है, जो भी आपके budget range में set बैटता, आप उसके जा सकते हो, परcessor की बातों को Snapdragon 720G देखने को मिल जाता है, जो की 8 nanometer technology के साथ, बेस्द है, camera की बातों को core camera मिल जाता है, जिस पर आप सबी के लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है, तो यहार, main specification में आपको बता दिया, Redmi Note 9 Pro Max KB Plus, मैं आपको बता देना जाता हूँ, इसके camera application में ऐसे आपको कई features बगारा देखने का मिल जाते है, जो कि आपके photos को video recording को बहुत आगे तक क्लिकर चले जाते है, मैं आपको deeply बता जाता हू मैं आपको बता दिया, अगर आपने उनके और जाना है, आप जा सकते हो, अभी बात का 3-9 में से कौन सा लेना चाहिए, तो भई अगर मेरा बज़र 15,000 होता है, तो भई मैं जाता है, Redmi Note 9 Pro Max कर, because specification के according पूरा loaded है, color design बगारा बहुत ही जादा सही है, तो भई अगर आपका भ मेरी वीडियो, यह ही पर हो जाती है, करतम, अगर आपको मेरी विच्छ लगिया वीडियो को लाइक करताना, क्मेंट करताना, शियर करताना, दोस्तों को बेदाना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदाना, उनको भी कहताना कि चानकों को गदर सब्सक्राब, वीडियो को करत प्रगपत प्रबस्टल